जायजा भी पूरे एर्या का लेंगे तो एका बड़ी ख़बर आप तक पहुंचा रहे हैं तो समीक्षा बैठक भी आज पुर्धान मंत्री मोदी करने वाले हैं रहत और पुनर्वास के पहलों पर भी इस दोरान चर्चा की जाएगी तो दिल्ली से बड़ी ख़बर आप तक घाप रहती जो आपदा के लिए निकल चुब आज तो लेकर टौ को दाउन कित swoją और Mm आज की पहली देश में पहली यात्रा होगी दिल्ली से प्रद्धार मंतरी नरेद मोदी पत्रीम बंगाल के लिए निकल चुके हैं कोलकता के निकल चुके है और 10 बज़ कर 45 मिजट पर हो कोलकता एरपोर्ट पहुचेंगे जहां पर प्रद्धार मंतरी ममता बैनर जी उनका आगवानी करेंगी उसके बाद हवाई स प्रदान मंत्री से रिक्रेस्ट किया था कि वो आकर परसी बंगाल में तुफान गरस्थ छेत्रों का दौरा करे तो कहीं न कहीं आज एक लॉक्डाउन के बाद पहली यात्रा होगी प्रदान मंत्री की उसके बाद सम्भादों उडिसा भी जाएंगे जहां पर तुफान का अज़र देखने को मिला है तो प्रदान मंत्री दस बच कर तालिस मिनद पर कॉलकता एरपूर्ट पहुँचेंगे क्मार बुश्कल आपसे जानना चाहेंगे कि क्या कुछ महतपूर्ड इस दौरे में प्रदान मंत्री मोरे के होने वाला है और क्या कोई महतपूर्ड ऐलान भी प्रदान मंत्री आज कर सकते हैं अभी फिलाल हरवाई जो हाई सर्विक्षण है एर सर्वे होगा मंत्री के साथ जो जो पूरा जो तुफाद रखत इलाका है वहाँ पर उनका सर्विक्षण होगा तुदान मंत्री कोई बड़ा एलान कोई टाकेट का एलान पक्रिम बंगाल के लिए कर सकते हैं चुकि इसमें 72 लोगों की जान गई है बहुत बड़ा भारी नुक्सान पसिम बंगाल में देखने को मिला है तो कहीं न कहीं प्रधान मंत्री हरवाई सर्विक्षण के बाद एक बड़ा एलान कर सकते हैं अब कुमार यहां पर कुमार प्रधान मंत्री नहीं द्रमोदी एक समिक्षा बैठाग भी करने वाले हैं आपसे जानना चाहेंगे कौन-कौन से अधिकारी आप फिर प्रमोखनेता इसमें शामिल होंगे देखें प्रधान मंत्री के अलावा जो मुक्त मंत्री मम्ता डैनर्जी है उसके अलावा एंडी आरेस की टीम के जो हेड है फकिर मंगाल के ओ रहेंगे जी नजर बना रखें कुमार पुश्कुल आपसे अपडेट रहेंगे फिलाल तमाम जानकारी के लिए बहुत बहुत दन्यवाद